नमस्कार, आप देख रहे हैं next9political byte। मैं हूं आपके साथ आकाश त्रिवेदी। indigathbandhan और एनडीए गठबंधन से दूर बसपा सुप्रीमो mayawati उत्तर प्रदेश और उत्तराखंड को छोड़ के दूसरे राज्यों के क्षेत्रीय दलों से गठबंधन कर लोकसभा चुनाव लड़ने की संभावनाएं तलाश रही हैं। बता दें कि मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, हरियाणा जैसे राज्यों की पार्टी से बसपा का गठबंधन तय माना जा रहा है। सीटों की संख्या तय होने के साथ ही गठबंधन की घोषणा कर दी जाएगी। बता दें कि बसपा नेताओं ने के मुताबिक हरियाणा में इंडियन नेशनल लोकदल, जबकि छत्तीसगढ़ व मध्य प्रदेश में आ, गोंडवाना गणतंत्र पार्टी से गठबंधन की बात अंतिम दौरे में है। गठबंधन कर बसपा हरियाणा की छह सीटों पर अपने प्रत्याशी उतार सकती है। mayawati के भतीजे और पार्टी के नेशनल कोऑर्डिनेटर आकाश आनंद इस संबंध में विशेष और विभिन्न क्षेत्रीय दलों से बात कर रहे हैं। बता दें कि mayawati ने आकाश को उत्तर प्रदेश और उत्तराखंड छोड़कर दूसरे राज्यों में बसपा की ताकत बढ़ाने का जिम्मा सौंप रखा है। बसपा के मौजूद दस सांसद और उत्तर प्रदेश में ही हैं। अन्य राज्यों पर बसपा का एक भी सांसद नहीं है, जिसको लेकर लगातार mayawati अपनी कवायद को तेज कर रही हैं। दर्शकों बता दें कि यहाँ पर लगातार mayawati को लेकर अटकलें लग रही थी और कहा जा रहा था mayawati indigathbandhan या फिर एनडीए खेमे में किसी में एक में आ सकती है, लेकिन mayawati ने अपने जन्मदिन के मौके पर यह पूरी तरह से साफ कर दिया कि वो अब अकेले मैदान पर उतरेंगी और अकेले ही चुनाव लड़ेंगी, जिसके बाद से अटकलों का बाजार गर्म हो गया। लेकिन एक बार फिर से mayawati ने यहाँ पर बड़ा ऐलान कर दिया कि अब वो क्षेत्रीय दलों को पकड़ेंगी, यानी कि उत्तर प्रदेश की बात कर ली जाए या दूसरे राज्यों की बात कर ली जाए तो उनको छोड़कर अब वो पंजाब, हरियाणा जैसे राज्यों पर अपनी नज़र टिका बैठी और इन राज्यों से अपना गठबंधन बनाकर कहीं ना कहीं लोकसभा चुनाव में उतरने वाली है और इसकी पूरी जिम्मेदारी उन्होंने अपने भतीजे आकाश आनंद को दे दी है। दर्शकों, क्योंकि लगातार mayawati को लेकर ही अटकलों का बाजार तेज हो रहा था और mayawati के पास अपने दस सांसद हैं जो उत्तर प्रदेश के हैं, इसके अलावा उनके किसी राज्यों पर कहीं सांसद नहीं है। तो ऐसे में mayawati लगातार ये प्रयास कर रही हैं कि दूसरे राज्यों पर आ, पार्टियों से जुड़ा जाए, सांसद बनाया जाए और लोकसभा चुनाव में अकेले उतरा जाए ताकि बीजेपी पार्टी को यहाँ पर करारी हार देखने को मिल सके और बीजेपी पार्टी यहाँ पर हार सके। दर्शकों, अब देखना होगा कि mayawati एनडीए गठबंधन को हराने के लिए मैदान पर उतरती हैं या फिर indigathbandhan को, क्योंकि लगातार दोनों ही पार्टियों की जो रार है, दोनों ही पार्टियां लगातार अपने वर्चस्व को बढ़ाने में लगी हैं, लेकिन दोनों ही पार्टियों में कोई ना कोई कमी देखने को मिलती है और दोनों ही पार्टियां चाहती हैं कि mayawati उनके साथ जुड़ जाएं। दर्शकों, अब देखना होगा mayawati आखिरकार किसके विरोध पर चुनाव लड़ती हैं और क्या चुनाव आने से पहले वो भी नीतीश की तरह पलटी मारती हैं या फिर नहीं। इस पूरे मुद्दे पर आप अपनी क्या राय रखते हैं नीचे कमेंट सेक्शन में हमें जरूर बताइएगा। फिलहाल के लिए इतना ही। देश दुनिया की तमाम खबरों से जुड़े रहने के लिए आप देखते रहिए next9political byte।